आज के इस डिजिटल युग में सबसे ज़्यादा cyber ठगी देखने को मिल रही है हर जगह। इस मोबाइल और डिजिटल के माध्यम से देखें तो हर व्यक्ति कहीं न कहीं किसी न किसी तरह से cyber ठगी देता है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि cyber अगर ठगी आपके साथ होती है तो किस तरह बचें, किस तरह की सावधानियां आपको रखनी चाहिए और लाइव डेमोन्स्ट्रेशन के माध्यम से भी बताएंगे कि कैसे बढ़ते हैं। हमारे साथ है cyber Expert के रूप में श्याम जी चंदेल हैं। सर, पहले स्वागत है आपका।
Thank you, thank you sir.
आज के समय में सर देखें तो लगातार जिस तरह से जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे cyber ठगी लगातार बढ़ती जा रही है, ऐसे कई सारे मामले। तो पहले बात करेंगे cyber ठगी के बारे में। सर, कैसे इतना मॉडल के रूप में, क्योंकि आजकल देखें तो पुलिस भी मेहनत करती है, प्रयास करती है, लेकिन रिकवर की कोशिश की जाती है, काफ़ी अकाउंट से नकदी निकलती है, तो कैसे सर ये कैसे करते हैं सबसे पहले तो इसको?
देखिए, क्राइम करने के तरीके अलग-अलग हैं, बट जो यूनिक अभी जो पहले क्या होता था कि ये लोग ओटीपी पूछते थे या कोई डिटेल कस्टमर से मांगते थे और फिर उसके थ्रू ये क्राइम करते थे। बट आजकल सब अवेयर हैं, कोई ओटीपी नहीं बताता है और कोई डिटेल नहीं बताता है। तो इन्होंने एक नया तरीका निकाला है कि क्यों नहीं इनके मोबाइल को ही कंप्रोमाइज़ कर दिया जाए, जिससे फिर क्या आपको कुछ मांगने की जरूरत नहीं, उनके पास ऑटोमेटिकली चला जाता है। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो क्राइम जो चल रहा है आजकल वो है डॉट एपीके फाइल के द्वारा। उस फाइल को सिर्फ मात्र एक क्लिक करना है। आपके पास कोई व्हाट्सअप से लिंक ग्रुप में आएगा, कोई भी नाम रख सकते हैं, जैसे पीएम किसान योजना के नाम से या कोई भी और भी कोई योजना के नाम से, आजकल स्कीम के नाम या बैंक के नाम से कोई भी एक एप्लीकेशन डॉट एपीके फाइल बना देते हैं और आपको भेज देंगे, ग्रुप में आएगा। और वो भी जिस बंदे का नंबर से आपके पास आएगा ना, वो बंदा जेन्युइन है, क्योंकि उनका व्हाट्सअप पहले से ही हैक है और उनके नंबर से आप लोगों के पास आएगा तो आपको ट्रस्टेड है कि उन्होंने भेजा, इसका मतलब सही है। और आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ सिंपल एक क्लिक, क्लिक कर दिया, फिर आपके मोबाइल के सारे एसएमएस, आपके ओटीपी, आपकी लोकेशन, आपके कैमरा, आपके ऑटोमेटिकली फोटो चले जाएंगे, उसके पास आपकी रिकॉर्डिंग चली जाएगी, आप क्या बात कर रहे हो क्या नहीं कर, ये एवरीथिंग पूरा का पूरा उसके पास चला जाएगा। और उसके माध्यम से वो आपको ब्लैकमेल भी कर सकता है और फाइनेंशियल फ्रॉड भी कर सकता है। ये सारी चीज़ें
आज के समय में सर देखें तो एक चल रहा है डिजिटल अरेस्ट, वो बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो उसको लेकर सर डिजिटल अरेस्ट क्या है और कैसे इससे लोग बचें?
हम्म हम्म बिल्कुल, देखिए सबसे पहले तो ये बता दूं कि डिजिटल अरेस्ट वर्ड अभी तक लॉ में कभी है, है ही नहीं ऐसा कि डिजिटल अरेस्ट किया जाता है। ये तो एक बताया है कि डिजिटल अरेस्ट, बाकी डिजिटल अरेस्ट नाम का कोई वर्ड लॉ में है भी नहीं कि आपको डिजिटल अरेस्ट किया जाता है। बट फिर भी अपन लोग जो जान जागरूक नहीं है तो वो लोग क्या इसको डिजिटल अरेस्ट नाम दे दिया। ये क्या करते हैं, पहले अपराधी आपको कॉल करेंगे सिंपल सा, और आपको बोला जाएगा कि ये सिम आपके नाम पे दो सिम चल रही है या एक सिम चल रही है और वो सिम किसी इलीगल एक्टिविटी में यूज़ की जा रही है।
तो उसके लिए हम आपको इन्वेस्टिगेशन करेंगे। तो आपको क्या करना है, या तो हमारे ऑफिस में आ जाइए, अब वो ऑफिस दिल्ली बता देंगे, बॉम्बे बता देंगे, अब वहाँ आपको जाना नहीं है तो वो बोलेंगे आपको लाइव ही हम आपको कर देंगे, उसके लिए कुछ नहीं करना है, आप हमारा कोऑपरेट करिए, सपोर्ट करिए, आपका अपने मोबाइल के अंदर कैमरा ऑन कर दीजिए और फिर कैमरे पे आ जाते हैं और फिर वो उस पर डिटेल मांगी जाती है और वो आपको एज ए पूरा सेटअप होता है इनका पास, पुलिस ऑफिसर, जेल हेल, मतलब पूरा एक व्यू बना रखा है डेमोलिशन, जैसे आगे वाले को लगे कि हाँ ये पुलिस से ही फोन आया, और इस तरह से फिर डरा धमका के उनके साथ में फ्रॉड कर देते हैं।
जिस तरह से लगातार अकाउंट से जो रा, राशि निकलना, तो सर ये रिकवर का क्या प्रोसेस रहता है और लोग इस इसमें क्या करें कि उनको इस तरह से मामलों में जो
देखिए देखिए सबसे पहले अगर आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाता है तो सबसे पहले आपको नेशनल टोल फ्री नंबर जो साइबर का जो गवर्नमेंट का है एमएचए का, वो है वन नाइन थ्री ज़ीरो, उन्नीस सौ तीस नंबर पे तुरंत कंप्लेन करनी चाहिए। और कंप्लेन करने के बाद में आपको पूरी डिटेल बतानी है कि पैसा कैसे निकला है, उसका ट्रांजैक्शन आईडी क्या है, डेट, टाइम, मतलब एज इट इज़ पूरी डिटेल आपके साथ में क्या घटना हुई उनको पूरा समझाइए, जो नोडल टीम आपको फ़ोन कांटेक्ट करती है। उसके बाद में वो एक लिंक के माध्यम से फॉर्म भेजा जाता है, उस पर आपको अपने जितने भी डॉक्यूमेंट है वो अटैच कर दीजिए। मोस्टली बार क्या होता है कि अपन लोग के 1930 पे कॉल करते हैं तो वो बिजी बहुत रहता है। अब देखो नेशनल नंबर है तो बिजी तो होना ही है, तो उस कंडीशन में आप चाहें तो नेशनल पोर्टल भी है W W dot cyber crime dot G O V, इस पे भी आप लोग कंप्लेन करा सकते हैं।
रिकवर के सर किस तरह के आपके पास मामले आते होंगे, किस तरह के आते हैं दिन में, किस तरह के कितने मामले आते होंगे?
मेरे पास दिन के 10-12 केस आते हैं इस तरह से लोकल, और मेल के माध्यम से भी हमारे पास 15-20 केस दिल्ली के आ रहे हैं इसी तरह के जो आ रहे हैं कि सर मेरे अकाउंट से ऑटोमेटिकली पैसा निकल गया है, मैंने ओटीपी नहीं बताया, पासवर्ड भी नहीं बताया, फिर भी पैसा निकल गया। या कुछ ऐसे भी आते हैं कि आजकल लोन के नाम से भी बहुत सारे हो रहे हैं कि सर आपके पास से कोई भी, वही है कि आपका मोबाइल कंप्रोमाइज़ कराएंगे, पहले आपको मोबाइल पे क्लिक करवा देंगे जिससे एक आपके मोबाइल के अंदर ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, वो अलाउ अलाउ कर देंगे, उसमें आपके कॉन्टैक्ट नंबर ले लेंगे, गैलरी के फ़ोटो ले लेंगे और फिर उसके बाद में वो आपके साथ में कंप्रोमिस गाइड करके इसको हैरेसमेंट करेंगे।
ये जो जो आप नंबर बता रहे हैं, अगर ये बंद होता है, ये बिज़ी होता है, या फिर ये किस तरह से काम करता है, ये जो इनके टीमें हैं किस तरह से काम करती है?
हम्म, इसमें क्या होता है कि देखिए एमएचए की तरफ से हर आजकल स्टेट में एक इनका साइबर का पूरा बना रखा है। अब वहाँ से अपन जब भी जैसे यहाँ से बैठ के आप कंप्लेन करेंगे 1930 पे तो वो ऑटोमेटिकली पहले एमएचए के पास जाएगा, वहाँ से आपको बताया जाएगा कि आप कहाँ के हैं, क्या आप बोलेंगे मैं राजस्थान से हूँ, तो आपका ऑटोमेटिकली आपके राजस्थान के जो हेड ऑफिस होगा उन पर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, वहाँ के कॉल सेंटर से आपको बात की जाएगी, वो पूरा कोऑपरेट करेंगे, आप उनको पूरी डिटेल बताएंगे, फिर वो डिटेल लेके आपकी डिटेल जो आपका हुआ है वो डिटेल लेके वो रिलेटेड नोडल के पास भेज देंगे। और नोडल क्या करेंगे, जो रिलेटेड बैंक होगी जिसके बेनिफिशियरी डिटेल जहां पर पैसा आपका गया है उस बैंक को बोल के साइबर टीम क्या करेगी, उन अकाउंट को फ्रीज करवाती है और फिर उसके अंदर जितने भी अमाउंट पड़े हुए हैं वो तुरंत होल्ड कराती हैं, जिसका नोटिफिकेशन भी कस्टमर के नंबर पे ऑटोमेटिकली आ जाता है कि उस फ्रॉड के खाते में कितना पैसा है। और फिर उसको रिलेटेड अपने थाने में जहां कंप्लेन करी वहां बताएंगे और वहां से जो इनकी फॉर्मेलिटी होती है उनके माध्यम से फिर आपके अकाउंट में वापस पैसा आ जाएगा। बट जितना जल्दी आप लोग करेंगे उतना ही बेनिफिट आपको, क्योंकि आप लोग जितना लेट करोगे तब तक वो पैसा सेटल कर देते हैं या कैश ऑन विड्रॉल कर देते हैं, तो उस कंडीशन में फिर रिकवरी का चांस बहुत कम रह जाते हैं।
जो डॉट एपी के आप बता रहे थे, ये डॉट एपी के आज के टाइम पे देखें तो काफ़ी चलन हो गया है, या तो वेडिंग इनविटेशन के नाम से।
हम्म हम्म
तो ये सर ऐसा किस तरह से इसको लोग उपयोग में करते हैं, क्योंकि जो डॉट एपी के और इसको मतलब ये भेजने का भेजने का तरीका किस व्यक्ति को किस तरह से भेजते हैं?
हम्म देखिए, मैं आपको एक लाइव डेमोन्स्ट्रेशन आपको बताता हूँ। ये आपका मोबाइल लीजिए, मैं आपको मोबाइल पे एक एपीके फाइल भेज रहा हूँ। मैं एजुकेशन पर्पज़ से ये हमने बनाया, आप लोगों ने रिक्वेस्ट की कि इसका लाइव डेमोन्स्ट्रेशन बनाइए, तो मैंने एक आपको सिंपल सा एक लिंक किया, आपको कोई भी एक लिंक पे क्लिक कर दीजिए, बस हेलो इसको कर दिया आपने, बस कुछ सिंपल सा आपको एनीवेयर करना है, बस आपने कुछ नहीं किया है, एक से क्लिक किया है आपने। देखिए क्लिक करने के बाद में आपको कुछ नहीं करना है। अब आपका मोबाइल की पूरी डिटेल अब यहाँ पर देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आप जो हमारा इसमें देखेंगे तो अभी देखिए आपकी पूरी डिटेल आ चुकी है। ये देखिए, ये देखिए अभी एजेटिव आपकी पूरी लोकेशन देखो, ये जियोटेक की लोकेशन आप कहाँ पर बैठे हुए हैं, ये पूरी डिटेल आपके मेरे पास आ चुकी है। दूसरी डिटेल आप लोग ऐसे ही डिटेल आप लोग और भी जैसे मान लीजिए आपने लोकेशन चाहिए तो बस एक क्लिक करना है। अभी ये तो मैंने आपको सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन बता रहा हूँ, बाकी आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा है, आपकी पूरी की पूरी एजेटिव डिटेल आ जाएगी। ये देखिए आपका डिटेल इसमें मेरे पास सारी चीज़ें आ चुकी हैं। इसमें आपका कौन सा मॉडल नंबर है, क्या है, ये सारी देखिए आपका कैप्चर, आपके जो कैमरे से फोटो जो आपका ले रहे हैं वो भी आपके सामने अभी देखिए ये आपका फोटो आ गया। सिंपल सा, आपको कुछ नहीं, देखो आपने कोई कैमरा ऑन नहीं कर रखा है, ये ऑटोमेटिकली आपका इसमें आ गया। ऐसे ही देखिए आपका लाइव पूरा सेशन चल रहा है, आपको पूरी डिटेल में आपको यहाँ अभी ये चीज़ें किसी की पर्सनल वीआईपी लोग होते हैं उसकी रिकॉर्डिंग भी ऐसे ही करते हैं ये हैकर्स लोग। बस आपकी डिटेल आ गई, बस उसके बिहाफ पे ये लोग क्या करते हैं, डिटेल ले लेते हैं। फिर अपन लोग कंप्लेन करते हैं कि सर मैंने तो किसी को डिटेल नहीं दी, ये बात बात भी मेरी पर्सनल थी बट उनके पास कैसे गई चली गई। तो ये एक छोटी सी गलती हो जाती है कि अपन कोई ऐसे लिंक पे क्लिक कर देते हैं या कोई ऐसी एपीके फाइल डाउनलोड कर देते हैं, तो इसके माध्यम से आपका पूरा का पूरा मोबाइल हैक हो जाता है।
इसको बचाव के लिए क्या करना चाहिए, लोगों को किस तरह सतर्कता बरतनी? सबसे बड़ी बात आती है सतर्कता की।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। देखिए, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ऐसे बचाव के लिए जब भी ऐसी कोई घटना होती है और आपको लग रहा है कि मेरा मोबाइल कंप्रोमाइज़ है, तो तुरंत अपने मोबाइल के अंदर से लोकेशन और इंटरनेट बंद कर लीजिए और मोबाइल को फ्लाइट मोड पे डाल दीजिए। इससे यह होगा कि जो अपराधी है वो आपकी डिटेल जा नहीं पाएगी, क्योंकि वो अपराधी लेगा कैसे? इंटरनेट के माध्यम से लेगा। जब आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट ही बंद हो जाएगा तो वो आपके और उनके बीच में क्या हो जाएगा, डिस्कनेक्टिविटी हो जाएगी। पहला काम तो ये करना है। फिर अपने मोबाइल की सेटिंग में जाइए और वहाँ पर एक ऐप नाम से आइकन होगा, उस ऐप पर क्लिक करिए और वहाँ पर आपको मिलेगा परमिशन मैनेजर, और वहाँ पर आप चेक करिए।
वो देखिए सर,
हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ जैसे मेरे मोबाइल में कहाँ पर ये सारी चीज़ें आती हैं। तो सिंपल सा है, आप अपने मोबाइल के अंदर सेटिंग में जाइए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप। ये देखिए आपको ऐप का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर ये जितने भी मेरे एप्लीकेशन जो मोबाइल में चल रहे हैं वो आ रही डिटेल। अब मेरे को किस ऐप ने मेरे से क्या-क्या परमिशन ले रखी है, तो मेरे को सिंपल सा थ्री डॉट पे क्लिक किया और ऐप परमिशन, इस पर क्लिक करने के बाद में देखो अब मेरे कैमरे का जैसे किस किस ने परमिशन ले रखा कि मेरी बिना परमिशन वो कैमरा यूज़ कर रहा है, तो मैं यहाँ से देख सकता हूँ। अब देखिए ये मेरे मोबाइल में इसमें बता दिया कि कैमरे का जैसे कॉन्टैक्ट ने ले लिया, इंस्टाग्राम ने ले रखा है, गूगल ने है, मैसेज ने ले रखा है, तो ये मेरे जेन्युइन है, मैंने जो मैंने दे रखा। बट तो थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन होगी जैसे पीएम किसान योजना हो गया या और भी ऐसे जो फ्रॉड आदमी जो आपको एपीके फाइल बना के भेजेंगे, वो ऐप भी इस लिस्ट में शो करेगा। तो वो ऐप क्या करेगा, ये ऐसे लिस्ट ले लेगा। अब उस परमिशन, ज़्यादातर ये लोग किसका परमिशन लेते हैं, एसएमएस का परमिशन ले लेते हैं। एसएमएस के परमिशन से क्या होगा, आपके मोबाइल में जितने भी एसएमएस आएंगे वो सारे एसएमएस उन लोगों के पास ऑटोमेटिकली चले जाएंगे। और फिर ओटीपी चाहिए, ओटीपी आया आपके पास है, आपने किसी को नहीं बताया, बट वो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली क्या होगा, उनके पास चला जाएगा और उनके माध्यम से वो लोग फ्रॉड कर देते हैं। अब इससे आपका व्हाट्सअप हैक कर लेंगे, आपका गूगल अकाउंट हैक कर लेंगे, या और भी आपके सोशल सोशल मीडिया फेसबुक या उनको ऑटोमेटिकली हैक कर लेंगे, आपको बताने की जरूरत नहीं। और ये लोग ज़्यादातर ऐसे क्राइम क्या करते हैं, नाइट के बाद में करते हैं, दस बजे बाद रात को, क्योंकि जो बंदे नेट ऑन करके सोते हैं तो उनका मोबाइल तो पहले कंप्रोमाइज़ हो चुका है, फिर ये लोग आराम से उसका मिसयूज़ करते हैं, डिटेल ले लेते हैं, सब कुछ करने के बाद में फिर वो जब चाहे उसका क्राइम कर सकते हैं उसको।
तो सबसे पहले 1930 पर शिकायत करें।
हाँ, अगर क्राइम होता है तो 1930 पे कंप्लेन करिए, या प्लेटफॉर्म है www.cybercrime.gov.in, इस पे भी कंप्लेन करा सकते हैं आप लोग। और कंप्लेन कराने के बाद में ऑटोमेटिकली साइबर टीम इस पे काम करती है। बट मोबाइल हैक होने के बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, खुद ही मैनुअली आपको करना पड़ेगा। वैसे साइबर टीम को ट्रेनिंग दी जाती है, बट फिर भी आप लोग फाइनेंशियल फ्रॉड से तो वहाँ साइबर में कर सकते हैं, बट ऐसे जैसे मोबाइल कंप्रोमाइज हो गया या कुछ हो गया तो मे बी कि वहाँ पर टेक्निकल आप लोग किसी भी ऐसे Expert के पास जाके उसकी पूरी सिक्योरिटी चेकअप कराइए, क्योंकि जैसे आपको पता है कि अपने हेल्थ चेकअप कराते हैं, वैसे ही आज के समय में मोबाइल का भी सिक्योरिटी चेकअप कराना चाहिए, जिससे आपकी जितनी भी कमियां होती हैं वो निकल जाती हैं और आप लोग सेफ रहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे cyber Expert श्याम जी चंदेल, जिन्होंने बताया कि क्योंकि आज के इस समय में डिजिटलाइजेशन के टाइम में लगातार जो अपराध हैं, cyber अपराध है, वह लगातार बढ़ते जा रहे हैं और ऐसे में जो एक A P K dot A P K और वही चीज़ आपको भेजी जाएगी जो आपके काम की होगी, जो आपकी ज़रूरत की होगी और आप उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही ठगी के शिकार हो जाएंगे। तो बच के रहिएगा, वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर आप भी इस तरह के शिकार हैं तो इस वीडियो के माध्यम से बच सकते हैं। TV9 के लिए राजेश डांगी।